नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं गोल्ड की। कल हमने गोल्ड में जिस तरीके का एक ट्रेंड देखा, वो उस वो ट्रेंड था जिसमें आ, किसी को अगर ये लग रहा था कि आज उसका लॉस बुक हो गया तो वो भी प्रॉफिट में आ गया, और किसी को ये लग रहा था कि आज तो वो प्रॉफिट ही लेकर जाएगा तो वो भी बहुत सारे लोगों ने लॉस किया होगा, अपने प्रॉफिट को लॉस में टर्न कर लिया होगा। तो दोनों तरीके का ट्रेंड था। अब हम बात करते हैं कि अभी इसमें कल हमें कैसा ट्रेड रखना चाहिए था और क्या एक एक्सपेक्टेशन थी मार्केट से और आगे का हमें कैसा व्यू नज़र आ रहा है। देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कल के ट्रेंड की। कल हमने जिस तरीके का ट्रेंड देखा, मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ था और बहुत ही एक स्लो ट्रेड था, कोई ज़्यादा बड़ी रेंज नहीं थी। एकदम से इसमें एक जंप आना शुरू हुआ और मार्केट यहाँ तक गया। यहाँ के बाद इसमें जैसे जैसे इवनिंग सेशन शुरू हो चुका था, सिल्वर और गोल्ड दोनों में ही एक सेलिंग आई, जो इसमें सब सैंतालीस हज़ार सात सौ का एक लो मारा और उसके बाद जो जंप आना शुरू हुआ, वीकली क्लोजिंग इसने ऑलमोस्ट अपने कल के हाई पर कर दी। तो ये ट्रेंड ये ज़रूर बताता है कि लोअर लेवल्स पे जहाँ पर एक सपोर्ट लेवल, देखिए मैं आपको बता रहा था कि सैंतालीस हज़ार छः सौ से छः सौ पचास तक का मैं आपको लेवल बता रहा था। खैर इसने सात सौ तक का लगाया है अपना लो, तो उससे थोड़ा सा ऊपर इसे सपोर्ट मिल गया। बाइंग मेरी एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा पहले आ गई है, तो वहाँ से इसने एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखी ट्रेडर्स ने और इसकी जो क्लोजिंग है वो कल के लो से करीब करीब छः सौ साढ़े छः सौ पॉइंट ऊपर इसने कर दी। तो अब ट्रेंड कैसा रहा अगर हम सिर्फ कल की कैंडल देखें, कल मार्केट ओपन हुआ यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक काफ़ी ऊपर इसने एक जंप दिखाई है। मार्केट जो था करीब करीब 400 पॉइंट के आसपास ऊपर एक रिकवरी दिखा के बंद हो गया। ये पाँच मिनट का चार्ट था, ठीक है। पंद्रह मिनट पे चलते हैं। पंद्रह मिनट पे अगर हम देखें तो ये मार्केट में ये बाइंग आई थी, मार्केट ने यहाँ पर एक कंसोलिडेशन दिखाई और उसके बाद एक शार्प डाउनसाइड देखी, और जितनी शार्प डाउनसाइड थी उससे भी ज़्यादा शार्प इसने अपसाइड देखी और मार्केट जो ये था ये बिल्कुल ऊपर में इसने अपनी क्लोजिंग दिखा दी। देखिए अब मैं आपको कुछ लेवल्स बता रहा हूँ। अल्टीमेटली जो गोल्ड का ट्रेंड है वो अभी भी ऊपर का है, कहीं पर इसमें कुछ सेलिंग नज़र नहीं आ रही है। सेलिंग जितनी भी आती है वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी में चेंज हो रही है और मार्केट जो है वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ वीकली क्लोजिंग कर रहा है हर बार, हर हफ्ते, हफ्ते दर हफ्ते, ठीक है। और सेम ट्रेंड हम मंथली चार्ट्स पर भी देख रहे हैं। मंथली चार्ट्स में भी इसकी जो भी अगर आप पीछे कुछ कई महीनों से देखें तो इसने अपनी जो कैंडल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक अपसाइड ट्रेंड को बढ़ाते हुए ऊपर में क्लोज़ करी हैं। देखिए मैं आपको मंथली चार्ट्स पे आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पर अगर आप देखें तो जितनी भी कैंडल्स हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये सातवां महीना है गोल्ड के कंटिन्यूस अप ट्रेंड में। इसमें कुछ देखिए, आप और हम जो ट्रेड करते हैं वो इंट्राडे बेसिस पर करते हैं। आज ही लिया, पंद्रह मिनट में प्रॉफिट चाहिए, उससे ज़्यादा मुझे देखना नहीं है। पर अगर थोड़ा सा व्यू व्यू हमारा थोड़ा सा आगे का कब बनता है, जब हमारे फंड्स उतने होते हैं कि जितना हमने हम मार्जिन यूटिलाइज कर रहे हैं उस उसका भी मल्टीपल टाइम्स हमारा फंड्स स्पेयर पड़ा हो, तभी हम इतनी बड़ी एक पोजीशन को आगे के लिए देख सकते हैं। पर क्योंकि हम ऐसे ट्रेडर नहीं होते तो ये सिर्फ हमारा एक वो व्यू रह जाता है कि हम इस व्यू को ध्यान में रखें कि गोल्ड का ट्रेंड कैसा चल रहा है। और ये ट्रेंड आज से नहीं है, ये अट्ठाईस हज़ार रुपये से है। अट्ठाईस हज़ार से इसमें धीरे धीरे एक बाइंग आ रही है जो आज की डेट में से अड़तालीस हज़ार ले गई है। तो बहुत लंबा एक टाइम फ्रेम है, मंथली चार्ट्स पर दिखा रहा हूँ, इसलिए तो आपको ये लग रहा है कि यार इसमें डाउन साइड तो कई सारी आई है बीच में। खैर, अब हम बात करते हैं वापस इंट्राडे चार्ट्स को लेकर। देखिए, कल आपने क्या पोजीशन ली है, क्या नहीं ली, देखिए मैं आपको बताता हूँ। मैंने मॉर्निंग में जो अपने व्यूज़ दिए थे गोल्ड में, वो सेलिंग के दिए थे। तब गोल्ड चल रहा था करीब करीब यहाँ के आसपास चल रहा था इन लेवल्स पे, तब मैंने सेलिंग के व्यू दिए थे। जैसे ही मैंने वो वीडियो अपलोड करा था, मार्केट में एक एक तेज़ी आनी शुरू हो गई थी और अड़तालीस हज़ार पैंतालीस पे यहाँ पर मैंने अपना स्टॉप लॉस दिया था, वो भी ट्रिगर हुआ। मार्केट ने उसके ऊपर अपने आप को बहुत अच्छे से सस्टेन किया। आ, फिर मार्केट में एक सेलिंग आई थी। देखिए, मैं आपको जब मैं वीडियो बना रहा होता हूँ, जैसे अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस टाइम क्या प्रेडिक्शन है, क्या चार्ट्स इंडिकेट कर रहे हैं, वो मैं इस टाइम का आपको बता रहा हूँ। उसके बाद हो सकता है कि अभी मैं आपको बाइंग बताऊं और कुछ चार्ट में ऐसी सिचुएशन बनने लग जाए कि ट्रेंड उसका नीचे का बनता जा रहा है, तो आप माइंड में क्या रख रख रहे हैं उस टाइम, वो थोड़ा सा उसमें एक मेरा बताना और आपका समझना, ये एक फ़र्क है। और दूसरा ये हो सकता है कि मार्केट उस टाइम क्या इंडिकेट कर रहा है, वो दूसरी चीज़ है। मैंने आपको चार्ट इस तरीके से मूव कर रहे थे, मैंने बताया आपको कि बाइंग है अभी, ठीक है, और फिर उसमें एक करेक्शन आनी शुरू हो गई जहाँ पर ये एक लेवल था जो अगर ये ट्रिगर करता नीचे को तो यहाँ पर मैं सेलिंग बोलता, पर क्योंकि तब मैं उस टाइम अपना वीडियो कोई भी ऐसा अपलोड नहीं कर रहा था या बना नहीं रहा था, तो आपने सिर्फ मेरा एक सेलिंग का जो ट्रेंड था वो आपने ध्यान में रखा और आप फिर उसे ये समझने लग गए कि मैंने बाइंग बताई थी तो अब सेलिंग क्यों हो गई। तो देखिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मैं किस टाइम फ्रेम को लेके कब किस किस सिचुएशन में, मतलब सिचुएशन इन चार्ट्स की चार्ट्स की क्या सिचुएशन बन रही है, किस तरीके का कर्व बन रहा है, कौन सी ट्रेंड लाइन फॉलो कर रहे हैं, कितनी शार्प उसमें मूवमेंट आ रही है, कौन सा उसका रेजिस्टेंस लेवल है, कौन सा उसका सपोर्ट लेवल है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस टाइम के चार्ट्स के लेवल्स इंडिकेट करती हैं कि क्या लेवल हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं। तो आ, जो मेरे क्लाइंट्स थे, जो मतलब मुझसे डायरेक्ट अभी जुड़े हुए हैं, उन्हें मैंने बताया था। देखिए यहाँ पर स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। पहली चीज़ कि मैं स्टॉप लॉस जब ट्रिगर हो तो मैं ट्रिगर मानता हूँ कि स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, उसमें कोई इफ़ एंड बट नहीं, ट्रिगर हो गया, एग्जिट कर जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में मार्केट है, हमेशा रहेगा, अगली कॉल मिलेगी। इसके बाद जब मार्केट में एक फॉल आया था तो यहाँ के लेवल पे वापस इसमें सेलिंग आई थी, थोड़ी सी ज़्यादा नीचे थी पर यहाँ पर इसमें वापस सेलिंग आई थी। वो यहाँ जैसे इसने एक शार्प मूव दिखाया था, ये तीन कैंडल जब ये यहाँ क्लोज हो गई तो इसमें से ये वाला भी एक छोटा सा, पूरी कॉल का नहीं पर उसकी कुछ क्वांटिटी थी जिसमें ये लॉस बुक हुआ और बाकी में यहाँ प्रॉफिट बुक हुआ था। ठीक है, तीसरी कॉल मेरी आई अड़तालीस हज़ार सौ रुपये पे। यहाँ से जब इस मार्केट ने ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर दिया, वो ये लेवल था। यहाँ पर एक बाइंग की कॉल आई, यहाँ से यहाँ तक जब मार्केट गया तो वो पोजीशन आज भी होल्ड है। मतलब मार्केट क्या खुलेगा, अगर मार्केट 315 के आसपास ही खुलता है तो इसमें बहुत ज़्यादा चांस है कि मार्केट जो है वो ऊपर की साइड जाता रहेगा। तो देखिए ये चीज़ मैं आपको सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे किसी एक वीडियो को लेके आप पूरी अपनी जजमेंट अगर बनाते हैं ना तो वो थोड़ा सा गलत हो जाता है कि मार्केट ने इस टाइम क्या इंडिकेट करा और उसके बाद मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। ये व्यू है उस टाइम का, अगर मार्केट इसी ट्रेंड को फॉलो करता है आगे के लिए। अभी 315 पे है और इसमें एक मूव आना शुरू होता है जो देखिए तीन, मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़ है। Four eight three three five का इसका एक लेवल है जिसके ऊपर अगर ये थोड़ा बहुत सस्टेन कर जाता है तो इसमें हम एक अच्छी खासी बाइंग देख सकते हैं। ये एक चीज़ है इंडियन मार्केट में, एमसीएक्स में। दूसरी चीज़ है कि कॉमेक्स पर क्या दिखा रहा है। मेरा व्यू सिर्फ एक चीज़ को लेकर नहीं है, बाकी चीज़ें भी मैं देखता हूँ कि जिस जो मुझे ध्यान में रखनी है कि वहाँ पर किस तरीके का ट्रेंड चल रहा है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर एकदम से एक शार्प मूव आ गया ऊपर की साइड में, उसका रीज़न सिर्फ एक होगा, अगर वहाँ कॉमेक्स मान लीजिए हज़ार डॉलर पे रुका हुआ है और यहाँ पर एक शार्प मूव आ गया ऊपर की साइड में, तो उसका ये शार्प मूव का एक ही रीज़न होगा कि रुपी ने डेप्रिशिएट करा होगा इन कंपैरिजन टू डॉलर। तो डॉलर के अगेंस्ट अगर वो डेप्रिशिएट करेगा तो ऑटोमेटिकली ये जो है ये मूवमेंट ऊपर की तरफ शुरू हो जाएगी। इसे हम कांस्टेंट मान रहे हैं, ये मैं उस केस की बात कर रहा हूँ। थोड़ा सा शायद आपको सम कुछ कन्फ्यूजन हो रहा होगा जो लोग इस चीज़ को नहीं जानते होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो यहाँ पर 335 का लेवल था, वो इसने टच किया है और उसके पास इसने अपनी क्लोजिंग भी दिखा दी है। तो अगर मुझे यहाँ से लेकर दो सौ रुपये तक का कुछ भी लेवल मिलता है तो वो मेरा बाइंग एरिया है इस टाइम, ठीक है। और उसके ऊपर मैं काफ़ी एक अच्छी एक अपॉर्चुनिटी देख देख रहा हूँ कि पूरे मतलब चांसेस हैं कि ये वाला हाई भी ब्रेक कर देगा और एक नए हाई की तरफ ये जाएगा 49,000, क्योंकि सिल्वर ने भी अब इसे सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। सिल्वर ने जिस तरीके का एक मूव दिखाया है कि अपने लोअर लेवल से जिस तरीके का उसने फिर से हाई ब्रेक करा, तो दोनों चीज़ों को एक सपोर्ट मिला है, एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ मिली है जो इसमें ऊपर की साइड में जाने के लिए तैयार है। अड़तालीस तीन सौ पंद्रह का क्लोजिंग प्राइस था, इसका लास्ट रेट प्राइस था, 335 का वो ब्रेकआउट लेवल है जिसकी मैं मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पर मार्केट ने क्लोज किया अपने आप को। और ये सिर्फ यहीं की मैं बात नहीं कर रहा, अगर मैं कॉमेक्स की बात करूँ तो वहाँ भी इसने 1769 पे अपनी क्लोजिंग दिखाई है, तो वो भी एक अच्छा इंडिकेशन है जो इसने अपने हाई के आसपास, हाई इसका मेरे ख्याल से 71 तक का शायद लगा था, वहाँ से एक दो डॉलर नीचे कुछ ज़्यादा बड़ा मैटर नहीं करता कि इतनी नीचे इसने सिर्फ क्लोजिंग दिखाई है। पर एक जो एक जो इसका बॉडी पार्ट था, इसका जो वीकली क्लोजिंग का जो बॉडी पार्ट था कैंडल का, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा बना है। उसकी इस, वो एक स्ट्रेंथ इंडिकेट कर रहा है कि इसमें अभी एक स्ट्रेंथ है जो इसकी मंथली क्लोजिंग अब होनी है, 3 दिन बचे हैं, तो वो काफ़ी एक अच्छी रह सकती है ऊपर की साइड में। देखिए कल को अगर इसमें डाउन साइड आएगी तो मैं खुद बोलूँगा कि बाइंग को इग्नोर कर दो, सेलिंग में आ जाओ, पर उसका मतलब ये नहीं होगा कि मेरा अब का एनालिसिस जो था वो बहुत गलत था या फिर उसे ये मानना चाहिए कि ये एनालिसिस गलत रहते हैं या कुछ इस तरीके का। देखिए दोनों चीज़ें आप किस तरीके से समझ रहे हैं और मैं किस तरीके से बता रहा हूँ, उन चीज़ों में मैटर कर सकती हैं चीज़ें। तो आ, लेवल मैंने आपको बताया 335 का, ठीक है, पहला लेवल है कि ये यहाँ के आसपास देखिए सही लेवल है कि अगर ये मंडे की इसकी ओपनिंग 300 से 200 के बीच में होती है तो आप थोड़ा सा आपके लिए सेफ क्या रहेगा 300, मतलब ये हाई 341 का था मेरे ख्याल से, तो ये इस हाई को अगर ब्रेक करता है तो आप एंट्री ले, क्योंकि पाँच छः रुपये में कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा, एक सेफ ज़रूर हो जाएगा आपके लिए अगर मार्केट जो है वो इस रेंज में कहीं ओपन होता है तो। हाई ब्रेक होगा, आप यहाँ पर बाइंग कर लेंगे, मार्केट जैसा भी रहेगा वो देखेंगे। स्टॉप लॉस आपका एग्जैक्ट 48,000 का लेवल रहेगा, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा, यहाँ पर आपका बाइंग लेवल रहेगा। मार्केट में एक एक काफ़ी अच्छी तेज़ी हमें मंडे को देखने को मिल सकती है जो कंटिन्यू रहेगी। तो फ़िलहाल मेरा यही ओवरव्यू है इसमें कि ट्रेंड एक अप ट्रेंड है, लेवल मैंने आपको बता दिया, ब्रेक उस लेवल को टच कर चुका है। अगर आपको मंडे को मिले तो आपको इस हाई के ऊपर जो इसने रिसेंट हाई मारा है कल का, इस हाई के ऊपर आते ही आप अपनी पोजीशन में बाइंग में एंटर कर जाइए और 48,000 का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ये स्टॉप लॉस लेवल ये इनिशियल है, ये उस टाइम का है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसे आप उस टाइम का ना समझ के रखें हमेशा कि मार्केट उस टाइम चार सौ तक चला गया मान लीजिए, और मैं ये मानता हूँ कि आपने वहाँ भी प्रॉफिट बुक नहीं करा और फिर नीचे आ रहा है, तब भी आप इसी स्टॉप लॉस को कंसीडर करें। हो सकता है कि तब भी यही स्टॉप लॉस रहे, या हो सकता है कि उस टाइम ये वाला स्टॉप लॉस हो जाए 150 के आसपास, 100 के आसपास, वो तभी का मार्केट बता पाएगा। अभी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ 48,000 है।
मार्केट में अगर आपकी पोजीशन यहाँ कोई एंटर होती है और यहाँ से मार्केट नीचे आना शुरू होता है, तब बिल्कुल 48,000 का ही स्टॉप लॉस होगा। यही बिल्कुल एग्जैक्ट स्टॉप लॉस है। और अगर ये ऊपर जाता है जैसे जैसे, तब क्या स्टॉप लॉस होगा वो तभी बताया जाएगा। ठीक है, तो थोड़ा मैंने अपना व्यू बताया, थोड़ी सी कुछ बातें बताई जो एक कन्फ्यूजन शायद क्रिएट करती हैं मेरे बनाने में, मेरे वीडियो बनाने में और आपके वीडियो में सुनने में। तो उस चीज़ को थोड़ा सा क्लियर करने के लिए मैंने ये कुछ बातें बताई हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।